नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सामान्य हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। इनमें दोस्तों उन प्रश्नों को लिया गया है जो किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, इसलिए दोस्तों महत्वपूर्ण है। टोटल दोस्तों हम यहाँ पर 88 क्वेश्चनों को देखने वाले हैं और 88 क्वेश्चन में से दोस्तों आपका स्कोर कितना रहा ये भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा आंचलिक कथाकार उत्तराखंड से नहीं है? दोस्तों पहली बात आपको प्रश्न में क्या पूछा गया है वो आपको जरूर से देख लेना है। देखिए यहाँ पर नहीं पूछ नहीं है या है, इस तरह से दोस्तों यहाँ पर आपको देख लेना है प्रश्न के अंत में। एग्जाम में दोस्तों जब भी आप किसी प्रश्न को हल करें तो वहाँ पर आपको जरूर से देख लेना है, जल्दीबाजी में गलत उत्तर ठीक हो सकता है। तो शैलेश मटियानी दोस्तों अल्मोड़ा के हैं, हिमांशु जोशी, विद्यासागर नौटियाल, सभी के तो सभी दोस्तों उत्तराखंड के हैं। विद्यासागर नौटियाल टिहरी के हैं, शैलेश मटियानी दोस्तों अल्मोड़ा के हैं, हिमांशु जोशी दोस्तों जहाँ तक मुझे याद है चंपावतिया, ये भी उत्तराखंड से ही हैं। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी। तो वेद राही दोस्तों ये उत्तराखंड के नहीं है। तो इस तरह का प्रश्न दोस्तों प्रवक्ता में पूछा गया था, UKPSC ने दोस्तों जो प्रवक्ता का पेपर कराया था उसमें पूछा गया था। ये भी दोस्तों UKPSC का ही प्रश्न है, हालांकि ये उत्तराखंड का प्रश्न है। न्योली लोकगीत संबंधित है, तो न्योली दोस्तों आप सभी को पता है उत्तराखंड से हैं और ये आपके लिए बिल्कुल आसान प्रश्न यहाँ पर रहा होगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, न्योली जो है ये दोस्तों है उत्तराखंड का। अगला प्रश्न है, शिवानी का वास्तविक नाम क्या है? शिवानी का वास्तविक नाम, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली का वास्तविक नाम, इसके अलावा दोस्तों शैलेश मटियानी का नाम, ये दोस्तों प्रश्न एग्जाम में आ सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों शिवानी का पूछा गया है, तो गौरा पंत शिवानी, तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी, गौरा पंत शिवानी। अगला प्रश्न है खुदेड़ है, तो खुदेड़ दोस्तों किस तरह का है? श्रम गीत है, नृत्य गीत है, विरह गीत है या फिर प्रणय गीत है? जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है, खुदेड़ दोस्तों एक विरह गीत है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बुरांस नामक कविता के रचयिता हैं। दोस्तों ये देखिए वर्तनी एक नंबर के लिए कई बार दोस्तों इस तरह से लिखा रहता है रचयिता, इस तरह से दोस्तों लिखा रहता है, तो ये वर्तनी गलत है। यहाँ पर देख लीजिए रचयिता, इस तरह से दोस्तों लिखा जाता है एक नंबर के लिए हिंदी वर्तनी, इसे याद रखिए। तो यहाँ पर पूछा है कि दोस्तों जो बुरांस नामक कविता है वो किसकी है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा सुमित्रा नंदन पंत। दोस्तों ये आपको याद रखना है, एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है।
अगला प्रश्न है, सुमित्रा नंदन पंत का जन्म दोस्तों हुआ था 20 मई 1900 को, ये आपको याद रखना है, कौसानी में हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी कविता शेर सिंह अनपढ़, शेरदा अनपढ़ की है? ये यहाँ पर आपको बताना दोस्तों, ये भी प्रश्न UKPSC ने पूछा हुआ है। इसमें दोस्तों जब लगभग जो सारे प्रश्न हैं वो किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। तो शेरदा अनपढ़ दोस्तों एक बताना आपको यहाँ पर, इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा मुद-, मुद्राक बयान, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों इसका हमारा बिल्कुल सही उत्तर। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है पहाड़ पर लालटेन। दोस्तों ये प्रश्न सभी का फेवरेट रहा है, सभी आयोगों का। पहाड़ पर लालटेन दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उन्नीस सौ इक्यासी में दोस्तों लिखी गई थी। तो यह है दोस्तों मंगलेश डबराल का नाम आपको याद रखना है, पहाड़ पर लालटेन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, मंगलेश डबराल पहाड़ पर लालटेन। एग्जाम में बनेगा दोस्तों ये प्रश्न, रिपीट होगा फिर से, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के किस कवि को छायावाद और प्रगतिवाद के संधि स्थल का कवि माना जाता है? जबरदस्त दोस्तों प्रश्न है, इसका सही उत्तर दोस्तों अगर आपने मंगेश डबराल दिया है तो आप बिल्कुल गलत हैं, ना ही सुमित्रा नंदन पंत। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों चंद्र कुंवर बर्तवाल। चंद्र कुंवर बर्तवाल को छायावाद और प्रगतिवाद के संधि स्थल का कवि कहा जाता है। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण दोस्तों, फिर से रिपीट हो सकता है प्रश्न, याद रखिएगा। चंद्र कुंवर बर्तवाल दोस्तों रुद्रप्रयाग के थे, रुद्रप्रयाग में इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस में, रुद्रप्रयाग के मालकोटी गांव में। ये प्रश्न भी पूछा गया था। सुमित्रा नंदन पंत का जन्म स्थान कहाँ है? दोस्तों अभी मैंने आपको बताया था कौसानी बागेश्वर में है। बीस मई उन्नीस सौ को दोस्तों इनका जन्म हुआ था सुमित्रा नंदन पंत जी का। अगला प्रश्न है, शैलेश मटियानी का पूरा नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों रमेश सिंह मटियानी शैलेश, तो ये आपको याद रखना है। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है मुठभेड़ दोस्तों इनका उपन्यास है शैलेश मटियानी का, याद रखिएगा। नंदा राजजात यात्रा कितने वर्षों में होती है दोस्तों? बारह वर्षों में होती है। प्रश्न दोस्तों इस बार बनेगा एग्जाम में, UKPSC जरूर से प्रश्न पूछेगा नंदा राज यात्रा से। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, ये सभी का सभी प्रश्न दोस्तों किसी न किसी एग्जाम में UKPSC ने पूछे हुए हैं, जो यहाँ पर हम देख रहे हैं प्रवक्ता के दोस्तों एग्जाम में पूछे गए हैं। और आप दोस्तों देंगे अब पहली बार यूके ट्रिपल सी वाली परीक्षाएं UKPSC कराने जा रहा है। तो पहला प्रश्न आपके सामने बिल्कुल आसान है, भारत के संविधान में हिंदी को राजभाषा की मान्यता कब प्रदान की गई? जल्दी से दोस्तों लिखिए कमेंट बॉक्स में। चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को दोस्तों की गई थी, याद रखिएगा, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। हिंदी दिवस दोस्तों मनाया जाता है चौदह सितंबर को। अगर आएगा कि एग्जाम में विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तब आप बताएंगे तेईस जनवरी को। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, हिंदी का संबंध किस भाषा परिवार से है? जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, हिंदी का संबंध किस भाषा परिवार से है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भारोपीय परिवार से। एक भी बच्चा इस प्रश्न में गलती नहीं करेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, केंद्रीय हिंदी संस्थान का मुख्यालय स्थित है। जल्दी से यहाँ पर आपको बताना है, केंद्रीय हिंदी संस्थान नई दिल्ली, आगरा, लखनऊ या वाराणसी। जल्दी से दोस्तों बताइए, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आगरा।
अगला प्रश्न है, मालवी हिंदी किस उपभाषा की बोली है? मालवी, जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है। तो ये हो जाएगा दोस्तों राजस्थानी। बिल्कुल आपको याद रखना है दोस्तों, एग्जाम में प्रश्न बन सकता है कि मालवी कहाँ की है दोस्तों, ये है राजस्थान की है। ढूढ़ानी दोस्तों ये भी राजस्थान की है, पूर्वी राजस्थान की पूर्वी हिंदी की बोली है ढूढ़ानी। तो मालवा क्षेत्र दोस्तों ये हो जाएगा हमारा दक्षिणी राजस्थानी, ये आपको याद रखना है। मेवाती दोस्तों उत्तरी है, ये भी आपको याद रखना है। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी बोली मध्य पहाड़ी हिंदी उपभाषा के अंतर्गत आती है? जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है। जबरदस्त प्रश्न है, ब्रिज, नेपाली, गढ़वाली या लहंदा। दोस्तों ये हो जाएगा गढ़वाली। कौन सी बोली मध्य पहाड़ी हिंदी के उपभाषा के अंतर्गत आती है? गढ़वाली। दोस्तों प्रवक्ता का पेपर है 2018 का, हिंदी का। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? जल्दी से दोस्तों बताइए, शुद्ध दोस्तों किसकी है? यथेष्ट, निरपराधी, भास्कर या फिर मिष्टान्न। दोस्तों कौन सा यहाँ पर शुद्ध है? तो मिस भास्कर दोस्तों, ये भास्कर इस तरह से होगा। निरपराधी दोस्तों नहीं होता, निरपराध होता है, निरपराध होता है। मिष्टान्न होता है दोस्तों, मिष्ठान्न होता है। तो यथेष्ट दोस्तों ये सही लग रहा है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी उपभाषा में सम्मिलित नहीं है? बांगरू या हरियाणवी है, खड़ी बोली है, ब्रिज है, बघेली, अवधि बघेली छत्तीसगढ़ दोस्तों ये नहीं होगा, ये पूर्वी हिंदी में है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, निम्नलिखित में से किस शब्द में वर्तनी संबंधी अशुद्धि है? तो देख लेते हैं यहाँ पर किस शब्द में दोस्तों अशुद्धि है। जागृति, जागृत, पृष्ठ, उन्नत। तो जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है किसमें यहाँ पर अशुद्धि है। उन्नत दोस्तों यहाँ पर ठीक ही लग रहा है, पृष्ठ ये भी सही है, जागृत दोस्तों ये भी सही है, ये जागृति दोस्तों इस तरह से होगा, तो यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, पावस शब्द है, तो पावस दोस्तों किस प्रकार का शब्द है? तो ये हो जाएगा तद्भव, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? अब यहाँ पर देखिए चार वाक्य दिए हुए हैं, इस तरह के प्रश्न दोस्तों एग्जाम में जरूर से आएँगे, वाक्य शुद्धि से प्रश्न जरूर से आता है वैसे भी। महात्मा गांधी का देश सदा आभारी रहेगा, वाक्य एक ही दोस्तों इसमें शुद्ध है। यहाँ पर कल, यहाँ पर कल एक छात्र और छात्रा बैठी थी। यहाँ पर देखते हैं, उत्तम चरित्र निर्माण हमारे लक्ष्य होने चाहिए, हमारे लक्ष्य होने चाहिए, भी कुछ अटपटा लग रहा है। हमारा लक्ष्य देश की चहुमुखी प्रगति पर होना चाहिए। दोस्तों ये अभी तक पढ़ने में बिल्कुल सही लग रहा है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, तत्सम नहीं है, तो तत्सम नहीं है तो क्या होगा, तद्भव होगा। जहां पर भी दोस्तों आपको ये वाला स्वर दिखाई दे वो होगा हमेशा तत्सम। अर्पण दोस्तों ये ण भी आपको जहां पर दिखाई दे वो भी दोस्तों तत्सम में आता है। खप्पर दोस्तों इस तरह से ऊपर से रॉ लगाओ तो वहां पर भी दोस्तों आपको तत्सम ही दिखाई देगा। जो प्रश्न जो भी दोस्तों ऑप्शन होंगे वहां पर, तो ये आपको पहचान लेना है, ये ण दिखाई दे, ये स्र दिखाई दे इस तरह का, तो वो तत्सम आपको टिक कर देना है, भले ही आपको नहीं आता हो। सुमिरन दोस्तों ये तद्भव हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा, जिसे बुलाया न गया हो वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द दोस्तों उसे कहते हैं अनाहुत। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर, जिसे बुलाया न गया हो उसे कहेंगे अनाहुत, जिसे बुलाया गया हो उसे कहेंगे आहूत। अगला प्रश्न है, जिसका संबंध उपनिवेश से हो के लिए एक शब्द है, जिसका संबंध उपनिवेश से हो दोस्तों उसे कहेंगे औपनिवेशिक, उपनिवेशिक नहीं कहेंगे, कोई ओप ये गलत है, उपनिवेश ये गलत हो जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, जो इतिहा-, ज्ञात इतिहास के पूर्व का हो। जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, एग्जाम में बनेगा, दरोगा पटवारी किसी में छपेगा ये प्रश्न। जो ज्ञात इतिहास के पूर्व का हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है, जल्दी से यहां पर आपको बताना है क्या होगा। ऐतिहासिक दोस्तों ऑप्शन हटाइए, प्राग ऐतिहासिक, ऐतिहासिक या समसामयिक। तो ज्ञात इतिहास के पूर्व का दोस्तों उसे कहेंगे ऐतिहासिक, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहां पर बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है, अत्यंत शब्द में कौन सा उपसर्ग, अति धन अंत, अत्यंत दोस्तों अति इसमें क्या है, उपसर्ग है और उपसर्ग शब्द के प्रारंभ में लगते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो इसमें आपको बताने हैं दोस्तों कहां पर अशुद्धि है, कौन से वाक्य में, तो देख लेते हैं। हमारे शिक्षक प्रश्न करते हैं, बिल्कुल करते हैं, करते होंगे। वह बिल्कुल भी बात करना नहीं चाहता, वह बिल्कुल भी निपात देकर भी दोस्तों यहाँ पर बताया गया है। ऐसी एकाध बातें और देखने में आती हैं, क्या बात। वहां बहुत से पशु और पक्षी चरते और उड़ते दिखाई दिए। यहाँ बहुत से पशु और पक्षी, पशु दोस्तों चरते हैं और पक्षी उड़ते दिखाई दिए। दोस्तों ये भी यहाँ पर सही है। देखिए वहां बहुत से पशु और पक्षी, तो पशु दोस्तों चरेंगे, एक पशु के लिए पहले चरेंगे, चरते ठीक है, और पक्षी उड़ते, तो ये भी दोस्तों ये यहाँ पर सही है, ऑप्शन डी वाला तो सही है। अब और देखते हैं, हमारे शिक्षक प्रश्न करते हैं, ये भी सही है। अब इन दोनों ऑप्शन में टक्कर है बी और सी में। वह बिल्कुल भी बात नहीं करना चाहता, क्या बात, टूट गया होगा। तो यहाँ पर आपको बताना है कौन सा सही होगा दोस्तों, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, ऐसी एकाध बातें और देखने में आती हैं, ऐसी एकाध बातें देखने में आती है, तब यहाँ पर सही होगा, इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर हमारा, सूर्योदय में कौन सी संधि? दोस्तों बचपन से आप पढ़ते आए हैं सूर्यधन उदय, दोस्तों ये हो जाएगा सूर्यधन उदय, सूर्योदय गुण संधि हो जाएगी, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा, अलग होने के बोध का कारण अपादान से, अपादान से दोस्तों यही हो जाएगा अलग, अलगाव, अपादान से, पेड़ से पत्ता गिरा, बिल्ली छत से कूद पड़ी, अपादान। अगला प्रश्न है, पन प्रत्यय किसमें नहीं है? पागलपन, छप्पन, बचपन, भोलापन। अब आपको तो सभी में पन पन लग रहा होगा, तो किसमें दोस्तों नहीं है? जल्दी से आपको पहचानना है। भोला धनपन, भोलापन, पागल धनपन, पागलपन, बच्चा धनपन, बचपन, ये भी है। तो छप्पन में दोस्तों नहीं है, इसका सही तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, कु उपसर्ग नहीं है, कुमार्ग, कुपुत्र, तो इन दोनों में तो है। अब यहाँ पर दो ऑप्शन आपके सामने और बचे हैं दोस्तों। कुपथ, कैसा पथ? कुपथ यानी कि बुरा मार्ग, तो ये हो जाएगा दोस्तों कुसुम में नहीं है, इसका सूत्र ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? चटनी, किसकी चटनी? भांग की चटनी, चटनी स्त्रीलिंग है। पहिया घूमता है, पहिया, पहिया, पहिया दोस्तों क्या होगा? पुल्लिंग होगा, स्त्रीलिंग होगा? जल्दी से सोचिए दोस्तों, पहिया यहाँ पर पुल्लिंग है, पहिया घूमता है। मधुरिमा स्त्रीलिंग है, नव्यता स्त्रीलिंग है, चटनी स्त्रीलिंग है, ये हो जाएगा पहिया दोस्तों पुल्लिंग है। अगला प्रश्न है, लोहे के चने चबाना मुहावरे का अर्थ है चने भूनना कतई नहीं, भूख लगना ये भी नहीं, कठिन संघर्ष में फंसना या फिर युद्ध करना। तो ये दो ऑप्शन दोस्तों सही हैं, इनमें से ही कोई एक सही है हमारा। ये हो जाएगा कठिन संघर्ष में फंसना बोले तो लोहे के चने चबाना। अगला प्रश्न है, मोह में राम बगल में छुरी लोकोक्ति का अर्थ है। मोह में राम बगल में छुरी ये अक्सर होता है। चालाकी करना, ईश्वर के नाम पर छल करना, ऐसा भी नहीं होगा। ऊपर ही मित्रता किंतु मन में शत्रुता, या राम का नाम पापी भी ले सकता है दोस्तों, ऐसा भी नहीं है। यहाँ पर दोस्तों होगा ऊपरी मित्रता किंतु मन में शत्रुता, तो यही होगा मोह में राम बगल में छुरी। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, शब्द के अर्थ बोधक आ का आधार, आधार को क्या कहते हैं? जबरदस्त प्रश्न दोस्तों, प्रवक्ता में पूछा था UKPSC ने। देखिए शब्द के अर्थ बोधक आधार को क्या कहते हैं? शब्द मूल, शब्दार्थ, शब्दयोग, शब्द शक्ति। जबरदस्त प्रश्न है। इस, इसी ऐसे ही प्रश्न दोस्तों वहां पर मेरिट का भी निर्धारण करते हैं। जैसे आसान आसान अभी तक सभी को आए, अब ऐसे प्रश्न को जो सही करेगा वो मेरिट में निश्चित रूप से अपना स्थान पाएगा। जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको लिखना है कमेंट बॉक्स में शब्द शक्ति दोस्तों इसे कहते हैं। शब्द के अर्थ बोधक आधार को दोस्तों कहते हैं शब्द शक्ति। अगला प्रश्न है, ये सभी के लिए आसान है। देखिए किस लिपि से देवनागरी लिपि का विकास माना जाता है? बिल्कुल आसान है, तो ऑप्शन नंबर सी की तरफ दोस्तों हम जाएंगे, ब्राह्मी लिपि। अब ये तो सभी को आ गया, लेकिन ये वाला प्रश्न अच्छा था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा शुद्ध है? पंडित जी को दक्षिणा दिया जाए, क्या ऐसा कहेंगे? पंडित जी को दक्षिणा दिया जाए। दस आदमी के रुकने का प्रबंध करो, दस आदमी, दस आदमी आपका दर्शन करने, आपके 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 गलत, यहाँ पर आपका गलत। वे भली भांति जानते थे कि चुनाव हार जाएँगे। अब दोस्तों मैं यहाँ पर किसी का नाम नहीं लूँगा, आपको भी पता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये बात दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल हमारी सही है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, यदि दवा लोगे तो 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 देखिए, यदि दवा लोगे तो बुखार कम हो जाएगा, यदि पढ़ाई करोगे तो सफल हो जाओगे, यदि पढ़ाई करोगे तो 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 सफल हो जाओगे। तो ये दोस्तों किस प्रकार का वाक्य है, जल्दी से आपको बताना है दोस्तों, कैसा वाक्य है। तो इसका सही उत्तर दोस्तों ये हो जाएगा संयुक्त यहाँ पर। तो देखिए ऑप्शन नंबर सी संयुक्त। अगला प्रश्न है, अतिवृष्टि का विलोम, अतिवृष्टि का विलोम दोस्तों ये हो जाएगा अनावृष्टि, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पर हमारा बिल्कुल बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, लोहे के चने चबाना। अभी हमने देखा था लोहे के चने चबाना, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन अलग है। कठिनाई में फंसना, कठिन परिश्रम करना, सफल होना या फिर अधीनता स्वीकार करना। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा कठिन परिश्रम करना, बोले तो लोहे के चने चबाना। कैसे चबा, चने चबाना लोहे के। अगला है अलंकार से दोस्तों प्रश्न है, अलंकार हमारे सिलेबस में है, UKPSC दोस्तों अलंकार से जरूर प्रश्न पूछेगा। भूरे बालों की सी, ये सी दोस्तों आपको पहचानना है, सी इतना ही आपको पहचानना है। कतरन में कौन सा अलंकार है? भूरे बालों की सी, सा सी सी, दोस्तों यहाँ पर कौन सा होगा? उपमा, उपमा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, परबल का विलोम क्या है? तो परबल का दोस्तों क्या होगा? पतला तो करेंगे नहीं, दुर्बल या निर्बल में से ही कोई एक करेंगे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों परबल का हो जाएगा निर्बल, परबल है और निर्बल है। अगला प्रश्न है, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। कपास ओटना मुहावरे का अर्थ है खेती करना, व्यर्थ का कार्य करना, बेकार करना या इधर उधर भागना। तो आए थे दोस्तों पटवारी की तैयारी करने, लेकिन करने लग गए किसकी तैयारी? अब खैर। अगला प्रश्न है, कपास ओटना मुहावरे का अर्थ दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है, ये हो जाएगा व्यर्थ का कार्य करना। जिस काम के लिए दोस्तों आप गए थे, जो काम, जिस काम के लिए आपने दृढ़ इच्छा शक्ति आपने बनाई थी कि आप ये करेंगे, लेकिन आप कहीं दूसरी ओर भटक गए, कोई भी मतलब जैसे आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। अगला प्रश्न है, माया दीपक नर पतंगे में कौन सा अलंकार है? तो ये यहाँ पर आपको बताना है, माया दीपक नर पतंगे दोस्तों ये हो जाएगा रूपक, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा की लिपि क्या है? देखते ही उत्तर ऑप्शन नंबर डी देवनागरी। दिन दिवस है तो ग्रह क्या होगा? दिन दिवस तो ग्रह क्या होगा दोस्तों? ग्रह क्या होगा? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा सदन। सदन भी कहा जाता है ना ग्रह को, गांव कहेंगे नहीं, शहर कहेंगे नहीं, दिन को दिवस कह सकते हैं, तो ये सदन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जो पढ़ना लिखना जानता हो दोस्तों उसे कहेंगे क्या? साक्षर। जो नहीं जानता उसे कहेंगे निरक्षर। साक्षरता दोस्तों, साक्षरता अलग चीज है, साक्षरता कितनी है, जो पढ़ना लिखना जानता हो हो जाएगा साक्षर।
अगला प्रश्न है, सर्वोदय का संधि विच्छेद है, सर्वधन उदय गुण संधि, ऑप्शन नंबर ए। ऐसे प्रश्न को सीधे टिक करना है। ऐसा का पर्यायवाची है, ऐसा, इच्छा, अभिलाषा, आकांक्षा, ये सभी दोस्तों ऐसा के पर्यायवाची हैं। अनुराग का विपरीतार्थक शब्द दोस्तों अनुराग, विराग, अनुरक्ति, विरक्ति, तो ये हो जाएगा आसान, ऑप्शन नंबर आसान है बिल्कुल। व्यंजन कितने होते हैं? क्या व्यंजन दोस्तों दस होते हैं? नहीं, स्वर होते हैं। ये हो जाएगा तैतीस, ऑप्शन नंबर बी। बिल्कुल मोहजबानी आंख बंद करके आपको टिक करना है। क्रांति का पर्यायवाची है, क्रांति, सॉरी क्रांति नहीं दोस्तों कांति है, थोड़ा मैंने पढ़ने में गलती कर दी है जल्दीबाजी। कांति दोस्तों ये हो जाएगा कांति है, सॉरी ये हो जाएगा शोभा, शोभा होता है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, सरस्वती का पर्यायवाची है। सरस्वती दोस्तों सरस्वती माता का पर्यायवाची वीणा, वा, वाणी, शारदा, वागीश्वरी दोस्तों सभी माता सरस्वती के पर्यायवाची हैं। इसका सही उत्तर जगह ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, यहाँ पर आपको बताना है विशेषण, विशेषण आपको यहाँ पर बताना है। मदन लाल लाल पतलून पहनकर खेलने आया मैं, विश्लेषण दोस्तों लिखा हुआ, विशेषण यहाँ पर आपको बताना है, ये गलत है थोड़ा। तो विशेषण दोस्तों इसमें कौन होगा? खेलना, लाल, पतलून, मदन। दोस्तों पतलून की विशेषता बताई जा रही है वो कैसा है? लाल है, तो ये लाल हो जाएगा इसमें विशेषण। अगला प्रश्न है, पवन शब्द का संधि विच्छेद, पवन, पवन दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पोधनन। अगर दोस्तों पावन का अगर आपको बताना हो पावन, दोस्तों यहाँ पर दो मात्राएं आपको दो डंडे कर देने तो ये हो जाएगा पावन का, और पवन में इस पोधनन और इस तरह से पावन होगा तो यहाँ पर दो डंडे आपको इस तरह से कर देना है, तो यहाँ पर ये हो जाएगा पावन का इस तरह से, और ये हो जाएगा पवन का पोधनन। तो इतना ही है, पवन और पावन में इतना ही अंतर है, उन्नीस बीस का ही अंतर है। एग्जाम में बनेगा तो आपको बिल्कुल सही करना होगा। अगला प्रश्न है, जल और थल में विचरण करने वाला, दोस्तों जो जल और थल में विचरण करेगा उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे आप उभयचर। जल में भी रहेगा थल में, जल में रहेगा जलचर, नभ में रहेगा नभचर, तो ये जगह जल और थल में दोनों रहेगा तो इसे कहेंगे उभयचर। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, जो कुछ न जानता हो दोस्तों उसे क्या कहेंगे? जो कुछ न जानता हो उसे कहेंगे अज्ञ, अज्ञ विज्ञ नहीं, विज्ञ तो जानने वाला। अगला वैश्वानर किसका पर्यायवाची है? दोस्तों यहाँ पर इसको राक्षस करके आपको गलती नहीं करनी है। वैश्वानर दोस्तों ये अग्नि का है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अब्ज शब्द का अर्थ नहीं है दोस्तों, जल्दी बताइए, अब्ज शब्द का अर्थ नहीं है, जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है। अब्ज बोले तो शंख, अब्ज बोले तो कपूर, अनेकार्थी शब्द है, चंद्र भी है, तो यहाँ पर दोस्तों सूर्य नहीं होगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न है, विपरीतार्थक शब्दों का कौन सा युग्म सही नहीं है? रिजु का वक्र होता है, आर्द्र और शुष्क, दोस्तों ये भी यहाँ पर सही है। धृष्ट का विनीत होता है, अज्ञ विज्ञ, यहाँ पर भिज्ञ दिख दिया, देखिए भिज्ञ लिख दिया गलत, अज्ञ विज्ञ, ऑप्शन नंबर सी होगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, प्रातः काल का दृश्य उस वन में बहुत ही सुहाना होता था, वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? प्रातः काल का दृश्य, प्रातः काल का दृश्य उस वन में बहुत ही सुहावना होता था। अनुमति संबंधी, शब्द चयन संधि संबंधी, अर्थ संबंधी या फिर पदक्रम संबंधी, दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, शुद्ध वाक्य कौन सा है? यहां पर आपको बताना है इनमें दोस्तों शुद्ध वाक्य बताना है जल्दी से। सीमा गाने का अभ्यास कर रही है, हाँ कई बार होता है कि सीमा गाने की कसरत कर रही है, तो कसरत नहीं होता, अभ्यास कर रही है, बिल्कुल सही है। भाइयों हम अन्याय सहन नहीं करेंगे, तो भाइयों यहाँ पर पूर्ण विराम गलत हो गया। मोहन से यह काम संभव नहीं हो सकता, कृपया आप पधारने का अनुग्रह करें, अनुग्रह करें नहीं आएगा, कष्ट करें, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कौन सा विशेषण भाववाचक संज्ञा से बना है? दया से दोस्तों बनेगा क्या? दयालु, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, कौन सी अकर्मक क्रिया नहीं है? उठना अकर्मक क्रिया है, क्या उठना? कोई जवाब नहीं मिल रहा है। सोना इसमें भी नहीं है, हंसना, ये सभी अकर्मक क्रिया है, तो दौड़ना दोस्तों यहाँ पर सकर्मक क्रिया है। यहाँ पर दोस्तों बताना है कौन सा मुहावरा अर्थ युग्म सही नहीं है। मुट्ठी में करना, वशीभूत करना सही है। गाल बजाना यानी कि बढ़ चढ़कर आत्म प्रशंसा करना, दूध का धुला निष्कलंक करना, दोस्तों ये भी यहाँ पर ठीक ही है। एक आंख से देखना, भेदभाव करना, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, अन्वेषण शब्द में कौन सी संधि है? अन्वेषण, अनुधन ऐषण, अन्वेषण, तो यण स्वर संधि दोस्तों यहाँ पर बनेगी, ऑप्शन नंबर बी। अशुद्ध वाक्य दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कौन सा यहाँ पर शुद्ध वाक्य है। कला और जीवन का अभिन्न संबंध है। स्टेशन पर भारी भीड़ लगी थी। रमा ने पुस्तकें और अन्य वस्तुएं खरीदी। वे तो अवश्य ही आएंगे। अब दोस्तों वे तो अवश्य ही आएंगे, वे तो अवश्य आएंगे, तो ही लगाने की जरूरत नहीं थी, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यही अशुद्ध है, बाकी ये तीनों शुद्ध हैं। ये दोस्तों फिर से आ गया यहाँ पर, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, बिल्कुल आसान है, तो ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, ये आपको यहाँ पर बताना है सौ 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 हो कौन से व्यंजन कहलाते हैं? स्पर्शी कहलाते हैं, कैसे कहलाते हैं? संघर्षी कहलाते हैं, स्पर्शी या स्पर्श संघर्षी। दोस्तों ये संघर्षी होते हैं सौ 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 और हो, ये आपको याद रखना है, एग्जाम में जरूर से प्रश्न बनेगा। हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? अंग और अ। बिल्कुल छपेगा दोस्तों, बिल्कुल छपेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये प्रश्न भी पूछे गए हैं किसी न किसी एग्जाम में। वृत्त धातु में ऋण प्रत्यय लगने पर कौन सा शब्द का रूप होगा? जल्दी से यहाँ पर आपको बताना है। वृत्त धातु में ये हो जाएगा वृत्त, ऑप्शन नंबर इस तरह से हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बाकी वर्त लिख दिया है, ये वर्त इस तरह से वृत्त गलत है। निर्वासित में बढ़ते हैं दोस्तों इत, निर्वासित इत, ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल आसान है। आचार का विलोम क्या होगा? बिल्कुल आसान है। आचार का दोस्तों क्या होगा? बिल्कुल आसान है। आचार का क्या हो जाएगा? दुराचार। अगला प्रश्न है, सारंग दोस्तों एक अनेकार्थी शब्द है और यहाँ पर आपको बताना है कि सारंग का पर्यायवाची दोस्तों मोर भी है, हाथी भी है, घोड़ा भी है, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी है। ईश्वरेच्छा में कौन सी संधि है? तो यहाँ पर आपको बताना है यहाँ पर कौन सी संधि दोस्तों हो जाएगी ईश्वरेच्छा। जल्दी से यहाँ पर आपको बताना है, जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, इसमें गुण संधि है। अगला प्रश्न, विपिन, विपिन का विलोम है दोस्तों, इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा संपन्न, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, इसमें से आपको बेमेल बताना है, बेमेल, लेखक, पाठक, संवाददाता, प्रकाशक। लेखक, हाँ लेखक होगा तो पाठक, लेखक प्रकाशित करेगा प्रकाशक, पाठक, संवाददाता दोस्तों ये न्यूज में आएगा, फिर ये, ये यहाँ पर बेमेल है। बाकी ये लेखक, पाठक, प्रकाशक दोस्तों ये तीनों एक ही जैसे हैं, तो यहाँ पर दोस्तों हो जाएगा यहाँ पर हमारा संवाददाता, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों ये प्रश्न भी हिंदी में पूछा गया था। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, असंगत बेमेल शब्द का चयन कीजिए। शारीरिक, दैहिक, मानसिक, तो ये तीनों एक जैसे ही हो जाएगा आदि। शुद्ध शब्द का चयन कीजिए दोस्तों, अभी हमने देखा था अन्वेषण, ये गलत है, देखिए ये अन्वेषण ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अन्वेषण दोस्तों किस तरह से लिखा जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, आपको दोस्तों यहाँ पर तिरोदश लिखना है, तिरोदश। ये दोस्तों आप बहुत पहले से ये प्रश्न आपको आता होगा, तिरोदश दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इस तरह से होगा। बाकी त्रिदोष ये गलत है, डी वाला भी गलत है। अगला प्रश्न है, अशुद्ध भाग का चयन कीजिए, तो किसमें दोस्तों अशुद्धि यहाँ पर आपको बताना है। आप जो लोग गिरगिट जैसा रंग परिवर्तित करते हैं, आप चाहते हैं कि मैं उन पर भरोसा करके धोखा खाऊं, ये लेकिन बात जबरदस्त है, अब यहाँ पर सही उत्तर आपको बताना है। तो अशुद्ध भाग, जो लोग गिरगिट जैसा रंग परिवर्तित करते हैं और रंग बदलते हैं दोस्तों, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यहाँ पर इस भाग में दोस्तों अशुद्धि है, जो लोग गिरगिट जैसा, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है अशुद्धि दोस्तों यहाँ पर बतानी इस प्रश्न में भी किसमें है, वाक्य में अशुद्ध भाग। विद्यार्थियों ने प्राचार्य को एक गेंदे की माला, नहीं, एक गेंदे की माला नहीं, नहीं गेंदे की एक माला, गेंदे की एक माला, ऐसा दोस्तों होना चाहिए था, ये गलत है यहाँ पर, ऑप्शन नंबर सी होगा इसका सही उत्तर। किसी के पास रखी दूसरे की वस्तु के लिए एक शब्द क्या होगा? परवर्ती, परवर्ती कुड़िंद शासक, पपौती, थाती, वर्तिका। जबरदस्त प्रश्न दोस्तों, हिंदी में ऐसे प्रश्न बनते हैं। तो ये हो जाएगा किसी के पास रखी दूसरे की वस्तु दोस्तों, ये हो जाएगा थाती, ये उसकी थाती थी, हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, जिसके पास कुछ ना हो, अब निरामिष भोजन सामिष भोजन, तो ये तो गलत है। अंकिचन दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा जिसके पास कुछ ना हो। अगला प्रश्न है, कच्चे घड़े में पानी भरना मुहावरे का अर्थ है। पहली बार सुन रहा हूं, कच्चे घड़े में पानी भरना, तो उत्तर तो इसका हम निकाल ही लेंगे। कमजोर से मदद की अपेक्षा करना, कठिन काम करना, ठीक ढंग से काम न करना, या फिर मूर्खतापूर्ण कार्य करना। जबरदस्त ऑप्शन है दोस्तों। कच्चे भड़े घड़े में पानी भरना दोस्तों जगह ठीक ढंग से काम न करना, इसका सही उत्तर जगह ऑप्शन नंबर सी। इसी का अर्थ, इसका अर्थ यही निकलता है यहाँ पर। छाती भर पत्थर, क्या बात, जबरदस्त आज देखने को मिल रहे हैं मुहावरे यहाँ पर। छाती भर पत्थर मुहावरे का अर्थ है, जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है, अभिभूत करने वाला, जिंदगी भर का रोग, जिस चीज की चिंता, या फिर असहनीय दुख। तो छाती भर पत्थर दोस्तों ये हो जाएगा असहनीय दुख। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, जस दुल्हा तस बनी बारात, वाह वाह, सभी साथी एक ही जैसे, संगठन से ही कार्य सिद्ध होता है, बेढंगा होना, या फिर सुंदर वस्तु के साथ सुंदर वस्तु का ही मेल होना। जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है, ये हो जाएगा सभी साथी एक ही जैसे, जस दुल्हा तस बनी बारात। कांति का पर्यायवाची दोस्तों ये हो जाएगा शोभा, अभी हमने इसे देखा था।